राजदानी राची में बड़े ही धुल्धाम से सरहुल का पर्व मनाया जा रहा है। पहले सुभा से ही राची में सरहुल को लेकर चल पहल काफी तेज है। इस अफसर पर जारखंड के सीम हेमन सोरेन एक अलग ही अंदाज में दिखे। वहां आदिवासी बॉयज हॉस्टल पहुचकर मांदर की थाप पर जूमे और लोगों को भी जूमाया। साथ ही उड़ोंने सभी को सरहुल की शुबकामनाय दी। सीम हेमन सोरेन ने सबसे पहले सरहुल की पूजा की फिर सक्वा पौधे को परिसर में लगाया। इस दोरान सीम ने ये खोशना की है कि जल्द ही आदिवासी बॉयज हॉस्टल का कायकल्थ होगा, इसकी तयारी हो चुकी है। सीम हेमन सोरेन ने कहा कि 500 बेट का नया हॉस्टल बनाया जाएगा, साथ ही महिलाओं के लिए भी हॉस्टल का निर्मान किया जाएगा। इस आदिवासी बॉयज हॉस्टल का परिसर कर तिहास काफी पुराना है। इससे हमारी आदिवासी संस्कृती जुड़ी हुई है। बड़े लंबे अर्शे से सरूल महुत्साव में हम सब लोगे कत्रित होते हैं। और चुकि यह हम लोग का प्रांगन आदिवासी समाज का एक प्रतिक के रूप में भी इसको हम देख रहे हैं। और जैसे कि मैंने आप सब लोगों को कहा है कि आदिवासी होस्टल का एक नया और भाव्य तरीके से यहां पर इस होस्टल का कायक कलब होना है। इसको लेकर के कार योजना बनके तैयार हो गई। उसकी स्विक्रिति भी हो गई है। यहां पर 500 बच्चों को हमारे नौजवान जो बाहर से पढ़ने आते हैं उनके लिए भाव्य मल्टी स्टोरेज छात्रावास बनेगा। और महिलाओं के लिए भी लड़कियों के लिए भी खुबसूरत भाव्य मल्टी स्टोरेज होस्टल का भी निर्मान हम लोगोंने करने का निर्णे लिया है। यहाँ पर आदिवासी होस्टल जहां महिला साइंस कॉलेज है वहाँ और जो हमारे राज में सहर के अंदर जो महिला कॉलेज है इसका भी चुकि इतना घनियाबादी के बीच में ये महिला कॉलेज है उसका भी बड़े मैमाने पर कारियोजना बनाने के लिए सरकार काम कर रही है।